नमस्कार प्रिय साथियों, SR Group Passion Education में आप सभी का स्वागत है। देखिए साथियों, अपन पढ़ रहे थे अधिगम और वो पार्ट आपका पूरा हो चुका है। उसी में एक दे रखा है चिंतन और इसके बाद में है अभिप्रेरणा। दोनों ही टॉपिक महत्वपूर्ण है साथियों। पहले पढ़ेंगे चिंतन, थिंकिंग। चिंतन विचार करने की वह मानसिक प्रक्रिया है जो किसी समस्या के कारण आरंभ होती है और उसके अंत तक चलती रहती है। यानी ये जो समस्या है ये किसको प्रारंभ करती है? चिंतन को। जब भी आपके सामने कोई समस्या आएगी तो आप क्या करेंगे? चिंतन, यानी इसका क्या होगा? आरंभ। और उसके अंत तक चलती रहती है, यानी उसका जब समाधान आप निकाल लेंगे समस्या का, तो आपका चिंतन क्या हो जाएगा? पूर्ण हो जाएगा। उसके अंत तक चलती है। चिंतन एक उच्च ज्ञानात्मक प्रक्रिया है जिसके द्वारा ज्ञान आपका संगठित होता है। इस मानसिक प्रक्रिया में बहुधा स्मृति, कल्पना, अनुमान आदि मानसिक प्रतिक्रियाएं सम्मिलित होती हैं। आपकी स्मृति जागृत होती है, कल्पना शक्ति बढ़ती है और अनुमान लगाने के नए नए तरीके आप सीख पाते हैं। दिमाग का जो स्तर है वो भी क्या है इसमें बढ़ता है। ड्राइवर ने साथियों चिंतन को मन की क्रिया कहा है। किसकी क्रिया? मन की क्रिया। तो ये परिभाषा काफी बार पूछी गई है, ध्यान में रखें। चिंतन को मन की प्रक्रिया किसने कहा? ड्राइवर ने। अब इसको समझाने के लिए देखिए थोड़ा सा दे रखा है कि जब भी कोई समस्या आपके सामने आएगी तो आपका क्या होगा? चिंतन प्रारंभ होगा। यानी आप क्या करेंगे? उस पर सोचेंगे, विचारेंगे और उसका समाधान निकालने का प्रयास करेंगे। जब समाधान निकल जाएगा तो आपका चिंतन क्या हो जाएगा? समाप्त हो जाएगा। यह मानसिक गत्यात्मक क्रिया है साथियों। इसकी बहुत सारी परिभाषाएं हैं। बोरोन उन्नीस सौ बानवे के अनुसार चिंतन में संप्रत्यों, प्रतिज्ञप्ति तथा प्रतिमाओं का मानसिक जोड़ तोड़ होता है। सिल्वरमैन कहते हैं कि चिंतन एक ऐसी मानसिक क्रिया है जो हम लोगों को उद्दीपक है व घटनाओं के प्रतीकात्मक प्रतिनिधित्व द्वारा किसी समस्या का समाधान करने में मदद करती है। तो इन परिभाषाओं को मैं एक बार पढ़ देता हूं, बाकी आप ध्यान में रखें इनको। सेंद्रोक के अनुसार उन्नीस सौ पचानवे चिंतन में मानसिक रूप से सूचनाओं का जोड़ तोड़ सम्मिलित होता है। विशेषकर जब हम संप्रदाय का निर्माण करते हैं, समस्याओं का समाधान करते हैं, तर्क करते हैं तथा निर्णय लेते हैं।
तो मानसिक रूप से चिंतन में क्या है? मानसिक, दिमागी रूप से सूचनाओं का जोड़ तोड़ सम्मिलित है। विशेषकर जब हम संप्रदाय का निर्माण करते हैं, नई नई क्रियाएं करते हैं और उन पर समाधान निकालना का, निकालने का प्रयास करते हैं, तर्क करते हैं, कोई निर्णय लेते हैं, तो इसको चिंतन कहा है। कागन एवं हैमैन के अनुसार प्रतिमाओं, प्रतीकों, संप्रदायों, नियमों एवं अन्य मध्यस्थ इकाइयों के मानसिक जोड़ तोड़ को चिंतन कहा जाता है। वही परिभाषाएं हैं, लगभग सेम सी हैं साथियों, बस इनके जो शब्द दिए गए हैं इनको ध्यान में रखें आप। कोल सैनिक के अनुसार संकल्पनाओं का पुनर्गठन ही चिंतन है। जितनी आप में कल्पनाएं आती हैं, कल्पना करते हैं किसी चीज के बारे में, उनका पुनर्गठन, दोबारा से जीवित करना उनको, वह ही क्या है आपका चिंतन है। वुडवर्थ के अनुसार चिंतन किसी समस्या का हल खोजने की मानसिक क्रिया है। किसी भी समस्या का हल खोजते हैं तो ये क्या है? मानसिक क्रिया है इनके अनुसार। करो एवं करो के अनुसार किसी बालक में चिंतन की योग्यता उसके सफल जीवन का मूलभूत आधार है। जब तक बालक चिंतन नहीं करेगा तो उसमें जो योग्यताएं हैं वो नई योग्यताएं नहीं बन पाएंगी। सफल जीवन का मूलभूत आधार ही क्या माना है? चिंतन को माना। किसने? करो एवं करो ने। जे एस रोस के अनुसार चिंतन ज्ञानात्मक पक्ष की एक मानसिक क्रिया है। जे पी गिलफोर्ड कहते हैं चिंतन एक मनोवैज्ञानिक क्रिया है, जैसे जीवन पर आधारित कोई भी प्रक्रिया होती है। हेम्प्रे कहते हैं कि चिंतन के स्वरूप के बारे में निम्न तथ्यों को लोगों के सामने रखा है। ये हैं दो तीन। हेम्प्रे ने कहा है कि चिंतन प्रक्रिया की शुरुआत उस समय होती है जब मनुष्य के सामने कोई ऐसी समस्या आती है और उसका समाधान वह करना चाहता है। चिंतन में पिछली अनुभूतियां सम्मिलित होती हैं, लेकिन यह व्यक्ति पर ही आधारित होता है कि व्यक्ति वास्तव में पिछली अनुभूतियों का उपयोग चिंतन में किस प्रकार से करता है। अनुभव, पीछे के जितने भी अनुभव हैं उन पर ही आधारित माना है हेम्प्रे ने इसको, और वह जो पिछली पिछले अनुभव हैं उन पर चिंतन किस प्रकार से करता है वह उस पर ही निर्भर करता है व्यक्ति पर। चिंतन में अभिप्रेरणा का भी विशेष महत्व होता है। जैसे कोई कार्य है, आपने शुरुआत में सोच लिया कि ये तो मुश्किल है, नहीं होगा, आपने चिंतन उस, उस पर अच्छे से किया ही नहीं साथियों, तो फिर क्या समाधान निकलेगा? कोई प्रोसेस किसी प्रकार की नहीं हो पाएगी। वहां पर अगर आपको अभिप्रेरणा मिल जाए, आपको मोटिवेशन दिया जाए कि नहीं आप ये स्टेप इसको फॉलो कीजिए, इस प्रकार से इस कार्य को कीजिए, तो इसका समाधान निकल सकता है। फिर क्या करते हैं आप उसी के अनुरूप सोचना प्रारंभ करते हैं, चिंतन करते हैं, और एक समय ऐसा भी आता है जब उस समस्या से आप निजात पा, पा लेते हैं। तो अभिप्रेरणा है साथियों, वो भी चिंतन में क्या है, उसका विशेष महत्व है। प्रत्येक प्रकार के चिंतन की कोई न कोई दिशा अथवा लक्ष्य अवश्य ही होता है।
चिंतन से बालक में क्रियाशील रहता है। चिंतन से बालक क्या रहता है? क्रियाशील। यह एक प्रकार का आंतरिक संभाषण है, यानी आत्मा से अपने आप में, स्वयं में कि यह क्रिया है, इस प्रकार से मैं कर सकता हूँ, करने का प्रयास कर सकता हूँ। आगे इसमें देखिए चिंतन के प्रकार हैं, यह इंपॉर्टेंट हैं, अच्छे से पढ़ेंगे इनको। टाइप्स ऑफ ए थिंकिंग। मनोवैज्ञानिकों ने साथियों चिंतन को कई भागों में बांटकर अध्ययन किया है, जिसमें आपका जिम्बार्डो तथा रुक उन्नीस सौ सतहत्तर ने चिंतन को दो भागों में बांटा है। जिम्बार्डो तथा रुक ने, एक तो आपका सवली चिंतन है और एक है यथार्थवादी, वो बाद में देखेंगे। यथार्थवादी के भी आगे टाइप दे रखे हैं। पहले इसकी बात करते हैं सवली चिंतन। बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है साथियों, सवली चिंतन कहते किसे? देखिए सवली चिंतन जिसमें व्यक्ति अपनी काल्पनिक विचारों एवं इच्छाओं की अभिव्यक्ति करता है। जो आप कल्पना करते हैं उससे विचार पनपते हैं या आपकी अनेक प्रकार की इच्छाएं होती हैं उनकी अभिव्यक्ति आप करते हैं, तो वही क्या आपका सवली चिंतन कहलाता है। इसमें जैसे आपके स्वप्न, स्वप्न चित्र तथा अभिलाषा आदि आदि सभी सवली चिंतन के ही उदाहरण हैं। ड्रीम, आप सपने देखते हैं कि मेरे पास में ऐसी कोई गाड़ी हो, कोई प्लेन हो, इस प्रकार से। स्वप्न चित्र, चित्र भी आपको दिखाई देते हैं। जैसे एक उदाहरण से समझते हैं साथियों, जैसे आप अभी तो नौकरी नहीं लगे हैं, लेकिन नौकरी लगने का सपना देखते हैं कि मैं एग्जाम में अच्छे से फाइट करूंगा और मेरे से जितने भी छात्र हैं वो पिछड़ जाएंगे और मेरी नौकरी लग जाएगी, वहाँ पर एक मेरे को अच्छी सी ऑफिस मिलेगी। यानी स्वप्न चित्र, आपके सामने चित्र ये आ रहा है ऑफिस का, आसपास में नौकर चाकर हैं, आपकी एक रेपुटेशन है, बढ़िया आपके पास में गाड़ी है और चश्मा चश्मा लगा के एकदम बन ठन के और फिर निकलते हैं, आपको सलाम ठोकते हैं सब। तो ये क्या है? ये आपका स्वप्न है साथियों, और स्वप्न चित्र भी आपके सामने आते रहते हैं। अभिलाषा जानने की बहुत सारी आपकी इस प्रकार की इच्छाएं होती हैं। सवली चिंतन के ये सारे क्या हैं? उदाहरण हैं। अब आगे देखिए साथियों, अब है यथार्थवादी चिंतन। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है साथियों, इसमें आगे दो तीन प्रकार भी दे रखे हैं इसके, तो इसको आप अच्छे से पढ़ेंगे। सवली चिंतन के बाद में है यथार्थवादी चिंतन। इस चिंतन का संबंध वास्तविकता से होता है साथियों, रियलिटी। इसके सहारे व्यक्ति किसी भी समस्या का समाधान कर लेता है। जैसे यदि कोई व्यक्ति साथियों कार में बैठा है, कार में बैठकर क्या कर रहा है? सफर कर रहा है, और कार अचानक से जैसे रुक गई, अब तो रुकने पर क्या है साथियों, ये एक समस्या उत्पन्न हो गई इसके इसके सामने समस्या उत्पन्न हो गई कि कार रुक गई। तो व्यक्ति कई प्रकार की बातें सोचता है कि कहीं इसकी, कहीं इसका पेट्रोल तो ख़त्म नहीं हो गया, कहीं इसका पेट्रोल तो ख़त्म नहीं हो गया, या इंजन इंजन खराब नहीं हो गया, टायर तो नहीं फट गया। तो ये सारी, सारे चिंतन क्या हैं, यथार्थवादी हैं, रियलिटी है इनमें। ये यथार्थवादी भी साथियों कई प्रकार के हैं। देखिए, यथार्थवादी चिंतन को तीन भागों में बांटा गया है। अभिसारी चिंतन, कन्वर्जेंट थिंकिंग। इस तरह के चिंतन को निगमनात्मक चिंतन भी कहा जाता है। इस चिंतन में व्यक्ति दिए गए तथ्यों के आधार पर किसी सही निष्कर्ष पर पहुंचने की कोशिश करता है। जैसे मान लीजिए किसी छात्र से पूछा जाए कि पांच को दो से गुणा करने पर क्या आएगा, तो वह क्या करेगा, इसी का ही प्रयोग करेगा, अभिसारी चिंतन का। दिए गए तथ्यों के आधार पर किसी सही निष्कर्ष पर पहुंचने की कोशिश वह करेगा। ये तथ्य हैं आपके सामने और उन्हीं को जोड़ तोड़ गुणा भाग करके वो क्या करता है, एक निष्कर्ष पर पहुंचता है। यह क्या है आपका अभिसारी चिंतन। अब देखिए अगला तीन है इसके। दूसरा है सृजनात्मक चिंतन, क्रिएटिव थिंकिंग। इस तरह के चिंतन को आगमनात्मक चिंतन भी कहा जाता है। वो निगमनात्मक और ये आगमनात्मक। इस तरह के चिंतन में व्यक्ति दिए गए तथ्यों में अपनी ओर से नया तथ्य जोड़कर एक निश्चित निष्कर्ष पर पहुंचता है, जबकि व्यक्ति नए तथ्यों को अपनी ओर से उसमें नहीं जोड़ता है तो समस्या का समाधान नहीं हो पाता है। वहां पर साथियों अभिसारी चिंतन में किसी भी प्रकार के तथ्यों को जोड़ता नहीं है, जो तथ्य दिए गए उसी से रिजल्ट निकालता है। लेकिन यहाँ पर तथ्यों में अपनी तरफ से कोई नई नए तथ्य जोड़ता है। इसको आगमनात्मक चिंतन भी कहते हैं, सृजनात्मक भी इसी को कहते हैं। सर्जन करता है नई वस्तुओं का। देखिए जैसे कलम है ये, इस कलम का उपयोग तो क्या करते हैं, साधारणतः लिखने में ही करते हैं अपन। अब इसका साथियों असाधारण उपयोग क्या हो सकता है? साधारण तो लिखने में हो गया, असाधारण क्या हो सकता है? यह चिंतन ही क्या है आपका सृजनात्मक चिंतन कहलाएगा, क्योंकि इसका कोई भी निश्चित उत्तर नहीं होता है साथियों। असाधारण में इसमें किसी भी प्रकार का कोई निश्चित उत्तर नहीं होता है कि ऊंट किस तरफ करवटें लेगा, इसका पता नहीं चलता है।
वह जब करेगा तब ही इसका रिजल्ट मालूम में पड़ेगा। आलोचनात्मक चिंतन में देखिए, इवोल्यूटिव थिंकिंग, इस तरह के चिंतन में व्यक्ति किसी वस्तु, घटना अथवा तथ्य की सच्चाई स्वीकार करने के पहले उसके गुण दोष की परख कर सकता है। जैसे साथियों, हमारे समाज में बहुत सारे व्यक्ति होते हैं जिन्हें कोई भी घटना है या वस्तु है उसके बारे में जो कुछ भी कहा जाए उसे सत्य मान लेते हैं, किसी भी वस्तु या कोई चीज है उसके बारे में। दूसरी तरफ साथियों, कुछ ऐसे व्यक्ति भी होते हैं जिन्हें किसी घटना या वस्तु के बारे में कहने पर उसके गुण और दोषों को परखते हैं कि इसमें किस प्रकार के गुण हैं, किस प्रकार के दोष हैं, और तब ही उसको सही गलत मानते हैं। ऐसे व्यक्तियों का चिंतन है वो क्या कहलाता है? आलोचनात्मक चिंतन है कहलाता है। कुछ व्यक्ति तो किसी भी वस्तु घटना को देखा और उसको सत्य मान लेते हैं, यह आलोचनात्मक नहीं है। लेकिन गुण दोषों की परख करके उसमें फिर परखते हैं उसको, तो उसको कहते हैं आलोचनात्मक चिंतन। समझ में आया होगा साथियों। अब इसके बाद में जो चिंतन का विकास है साथियों, चिंतन का विकास, इसके बारे में पढ़ेंगे। चिंतन के साधन कौन-कौन से हैं, चिंतन और कल्पना में क्या-क्या अंतर है, बहुत सारा मैटर दे रखा है, तो इसको कंप्लीट करेंगे अगले वीडियो में। ये वीडियो पसंद आए तो साथियों लाइक कीजिएगा, और, और क्या आप हमसे अपेक्षा रखते हैं वो भी बताइएगा साथियों। जितना ज़्यादा हो सके चैनल के द्वारा मेहनत की जा रही है, बाकी आपका सपोर्ट अवश्य चाहिए साथियों। एक वीडियो पे लाइक कर देंगे साथियों, आपका कुछ नहीं जाएगा उसमें। और हो सके जहाँ तक पूरा वीडियो देखने का प्रयास करें, तभी आपको फ़ायदा मिलेगा। जब भी आपको टाइम मिलता है, मैं तो यही कहना चाहूँगा कि रोज़ आप उस वीडियो को देखें, एक दिन भी पिछड़ गए साथियों ये वीडियो लगातार अपलोड होते रहेंगे। और जिस दिन आप पिछड़ गए तो ये मान लीजिए दूसरे दिन आपको डबल पढ़ना पड़ेगा। दो दिन आपने गैप दे दिया तो तीसरे दिन आप सोच के देखिए कितना पढ़ना पड़ेगा। तो रेगुलर इसलिए ज़रूरी होता है कि जब ही वीडियो अपलोड किया जाए उसी वक्त इसको देखा जाए तो बहुत अच्छा रहेगा आप सभी के लिए। हमारे द्वारा मेहनत लगातार की जाएगी, आप कितनी करते हैं वो आपके एग्जाम में सफलता निश्चित करेगा साथियों। चैनल भले ही कितनी ही मेहनत करे, जब तक आप स्वयं सपोर्ट नहीं करेंगे, अच्छे से उसके चिंतन मनन आप खुद नहीं करेंगे साथियों, सक्सेस नहीं होंगे। कंपटीशन का दौर है, बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं विद्यार्थी, तो आप भी अच्छे से मेहनत करें। आज के लिए बस इतना ही साथियों, कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो, नए टॉपिक और नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद।